दोस्तो नमस्त का जे जगनात बिला से नी था मैं आप सब कर स्वागत हैं दोस्तो आज के वीडियो में में देखाता हूं कि मेरे भार में मैंने ते ओ आम का पेड़ गुवाभा बानना अपल क्रेप्स मोरिंगा लेवन सारे के सारे खेती मैंने किये हैं मगर इसके बाद भी म यहाँ पर कुछ बतक और कुछ देसी जो पौल्टी देसी च्टिकन उसको मैंने पाला है, देखिए आप देख सकते हैं यह सुभा का समझ दुछ। से हैं जो शुवा सुवा मैंने उनको खाने के लिए देता हूं यहाँ पर चावल देखिए आप आप ठा रहे हैं सब और यहां पर कुछ दाना भी देता हूं उनको सुभा देखिए वहां पर भी बता खा रहे हैं चुड़ा चूज़ा भी खा रहे हैं यहां देखिए दोस्तो आज का वीडियो बनाने का यह मर्चलत है कि आप जब भाम करते हैं तो जो भाम जो होता है तो पेड जो अब लगात रहें उसका तो बेनीफिट आपको सार पांच सल लग जाएगा पाने के लिये मगर आप उसमें ऑने दो म हाईब को बुला कर फटिलाइजर देना पड़ता हो यह सारे खर्च इससे हैं आप चला सकते हैं यह आप रखें और उसको पा लें और 6 महीना और 7 महीना में उसको बेज दें जो भी पैसा आएगा वो आपका फार्म में इटलाइज हो जाएगा आपका खर्चा जो है वो जो बोलता है न जो दोस्तों मिस्त जो होता है न मिक्स हमिंग मल्टी फार्मिंग उसको बोलते हैं उसको करिए ना कि केवल आप पेड लगा दीजिए छोड़ दीजे यह नहीं देखें यहां पर मैंने एक तालाबी पनाया था चोटा तालाब देखें वहां पर मचली खा कर दाना भी मैंने दिया था अभी देखें अनृगा अधार वहां पर हधिन मच्ली कुछ मैसली मेनने अभी है कि एक मैने के बाद में बेजयों गा तो इसको पकड़क है बड़ा-बड़ा मच्ली हो चुका हैं और कुछ तिक के मैंने लग्ए से था हुर दोसक्त को बेसे कि तो दोस्तों यह था आज का वीडियो तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करिए लाइक करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए तो दोस्तों रखता हूं आज का वीडियो वीडिया अच्छा है तो लाइक करिए जोस्तों जय जगाने